नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, प्रकृति अपने आप ऐसे वनस्पतियों को जन्म देती है, उगाती है, जो मनुष्य को रोगमुक्त करता है। तो दोस्तों, आज हम आपको ऐसे एक जड़ी बूटी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके फ़ायदे जानकर आप चमत्कार हो जाएँगे। तो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप जो वीडियो में देख रहे हैं, इस जड़ी बूटी को आप कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा। बरसात के सीज़न में जंगल में बहुत आसानी से इसे देखने को मिलता है। देखो, अच्छे से देख लो और पहचान लो। इसके एक नंबर फायदे हैं दोस्तों। अगर घुटनों बहुत दर्द करता है तो क्या करना है, इसके पत्ते को हाथों में ही रगड़कर उसका रस घुटनों में लगा के, घुटनों में उसके ऊपर नारियल का ऑयल थोड़ा मिला के अगर अच्छे से मालिश करते हैं तो घुटनों का दर्द गायब हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, अगर एडी दर्द का समस्या है, एडी बहुत दुखने लगता है तो क्या करना है, इसके पत्ते का रस और नीम के पत्ते का रस मिला करके उसमें तिल का ऑयल थोड़ा डालकर अगर एडी में लगाते हैं तो एडियों का दर्द भी तुरंत का तुरंत ही गायब हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, अगर कमर दर्द का समस्या है तो क्या करना है, इसके पत्ते को सिलबट्टे में पीसकर उसका रस निकाल लो और उस रस में सरसों का ऑयल थोड़ा मिलाकर गरम करके, मतलब उबाल कर उस उबला हुआ तेल को ठंडा करके अगर कमर में लगाते हैं तो कमर का दर्द धीरे-धीरे कम हो जाता है।